नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस video में। और आज bihar University मुजफ्फरपुर के तमाम उस रिपोर्ट पर नज़र डालेंगे जो अभी सुर्खियों में जो चल रहा है। सबसे पहला तो अगर हम बात करें यूजी और पीजी के स्पॉट एडमिशन को लेकर के, तो यूजी और पीजी के दोनों ही स्पॉट एडमिशन में एक बड़ी धांधली जो है सामने निकल करके आ रही है, वो है एडमिशन फ़ीस को लेकर के, जिसके बारे में कल मैंने video बना करके बताया भी था। और साथ ही साथ इसके बाद अगर हम बात कर ले 2021 से 24 सेशन की पार्ट टू परीक्षा को लेकर के, तो वो पार्ट टू परीक्षा का जो कार्यक्रम है वो इस माह के अंत तक जो है जारी कर दिया जाएगा और अगले महीने जो है पार्ट टू परीक्षा प्रस्तावित है। इसके बाद अगर हम बात करें 2020 से 23 सेशन पार्ट टू रिजल्ट को लेकर के, साथ ही साथ पार्ट थ्री परीक्षा को लेकर के, तो इसके लिए भी जो कुछ खास रिपोर्ट सामने निकल कर के आया है, तो ये हम आपको जो आज की video में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो शुरू करते हैं 2021 से 24 सेशन का जो प्रैक्टिकल परीक्षा चल रहा है। म्यूजिक ऑनर्स के जितने भी छात्र छात्राएं हैं वो ध्यान देंगे, जो मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट के हैं तथा वैशाली जिला के सभी महाविद्यालय के जितने भी छात्र छात्राएं हैं उनका जो केंद्र है एमडीडीएम कॉलेज बनाया गया है। तो एमडीडीएम कॉलेज में आकर के म्यूज़िक ऑनर्स का अपना जो है प्रायोगिक परीक्षा देंगे। दूसरे पॉइंट में सीतामढ़ी तथा शिवहर जिला के सभी महाविद्यालय का केंद्र जो है पीआरआरडी कॉलेज बरगिनिया जो है बनाया गया है। और तीसरे स्थान पर बताया कि पूर्वी चंपारण जिला तथा पश्चिमी चंपारण जिला के सभी महाविद्यालय के केंद्र जो है पीयूपी कॉलेज मोतिहारी में जो है होगी। यानी कि जो प्रैक्टिकल परीक्षा है म्यूज़िक ऑनर्स का वो कुछ इस प्रकार से, वो आप देख करके समझ करके पढ़ लीजिए, दिक्कत हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए स्पॉट एडमिशन को लेकर के अभी जो है कल और परसों यूनिवर्सिटी में हंगामा लगातार जारी रहा। ऑन स्पॉट नामांकन में जो सीट बढ़ाने के लिए जो है बंद कराया विश्वविद्यालय। और पीजी गणित विभाग में जो है अवैध तरीके से जो है पैसे की मांग करने पर जो है हंगामा, विभाग को कराया बंद, प्रशासनिक भवन में जो है जमकर की गई नारेबाजी। ये जो है परसों से ही रिपोर्ट सामने निकल कर के आ रहा है। जैसा कि मैंने आपको कल बताया कि पीजी एडमिशन में भी जो है दस दस हज़ार रुपये मांगे जा रहे हैं, यूजी एडमिशन में भी दस दस हज़ार रुपये मांगे जा रहे हैं छात्र छात्राओं से। स्नातक में जितने सीट है उसका दस प्रतिशत भी जो है पीजी में सीट नहीं है bihar University में। इसको लेकर के जो निर्णय किया जा रहा है, आगे क्या होगा नहीं होगा, क्योंकि हर एक कॉलेज का सीट एक लिमिटेड ही रहता है। उसके लिए अगर सीट बढ़ाने की बात की जाती है तो इसका स्वीकृति जो है राजभवन से मिलना चाहिए, उसके बाद ही जो है सीट वगैरह जो है बढ़ाया जाता है। तो ऐसा बहुत सारा परेशानी है। मैंने आपको पहले ही बोला है, इग्नू यूनिवर्सिटी उनका जो है पीजी का नामांकन 30 जुलाई तक चलेगा, तो आप सभी जो 30 जुलाई तक अपना नामांकन उसमें ले सकते हैं। देखिए, अगर नहीं पढ़ने का मन है आपको, आप ये सोचते हैं कि bihar University में एडमिशन लेंगे, नहीं भी पढ़ेंगे तो चल जाएगा, क्लास नहीं करना है आपको, तो देखिए इग्नू में आपको मटेरियल दिया जाता है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। साथ ही साथ क्लासेज उनके ऑनलाइन अवेलेबल रहते हैं, तो आप चाहो तो पढ़ सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं भी पढ़ सकते हो। वहाँ पे क्लास करने का कोई झंझट नहीं है, आपको ऑफलाइन कहीं जाना नहीं है, बस एग्ज़ाम जो होगा उस एग्ज़ाम सेंटर पे जा कर के आपको एग्जामिनेशन देना है। ठीक वैसे ही प्रैक्टिकल जो है आपका करवाया जाता है इग्नू में भी, और ठीक वैसा ही यूनिवर्सिटी में भी जो प्रैक्टिकल करवाया जाता है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इग्नू भी आपके लिए फ़ार बेटर ऑप्शन है। तो आप एक बार bihar University को छोड़ करके इग्नू को देख सकते हैं, और अगर आपको इग्नू नहीं लग रहा है, लग रहा है कि bihar University में ही कराना है, ठीक है, तो फिर ये आपकी चॉइस है, तो आप बीस हज़ार रुपये तक दीजिए और एडमिशन करवाइए अपना। एक और चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था कि सीट नहीं होने के बावजूद जो है एडमिशन चल रहे थे, दलाल के थ्रू हुए, इधर से हुए, उधर से हुए, तो इनका एग्जामिनेशन फॉर्म भरने टाइम जो है प्रोविजनल फॉर्म यू एम आई इसकी तरफ से नहीं आया, इनको बहुत परेशानियों का सामना भी करना पड़ा था। तो आप दलाल के थ्रू अगर एडमिशन करा रहे हैं तो जब तक पक्का पक्की आपको रसीद नहीं मिल जाता है तब तक आप कुछ भी कंफर्म नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। इसलिए ये आपके ऊपर है, आपको कैसे एडमिशन कराना है, नहीं कराना है, मैंने आपको सारे ऑप्शंस बता दिए हैं। अब हम बात कर लेते हैं 2020 से 23 सेशन के जितने भी छात्र एवं छात्राएं अपने पार्ट टू रिजल्ट को लेकर के इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए अभी आपका कॉपी चेकिंग ही चल रहा है। इस माह के अंत तक जो उम्मीद है कि आपका सारा कॉपी चेकिंग का कार्य समाप्त कर लिया जाएगा। कॉपी चेकिंग कार्य समाप्त होने के बाद आपका रिजल्ट जो है बना करके जारी कर दिया जाएगा। और फिलहाल स्पेशल प्रैक्टिकल परीक्षा नीतेश्वर कॉलेज में हो रहा है, जैसा कि आप सभी को मालूम है, जिनका भी प्रैक्टिकल परीक्षा पार्ट टू का छूट गया था वो सभी पहले तो विश्वविद्यालय से चालान कटवा करके जो है अपना रसीद लेकर के जाएंगे नीतेश्वर कॉलेज में, वहाँ पे जा कर के प्रैक्टिकल की कॉपी और प्रैक्टिकल का परीक्षा जो अपना देंगे। उसके बाद उनका रिजल्ट जो है बनेगा, रिजल्ट बनने का रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा bihar University के ऑफिशियल वेबसाइट पे। अगस्त में ही पार्ट थ्री परीक्षा फॉर्म भी 2020 से 23 सेशन वालों का भरा जाएगा। जो पार्ट टू में प्रमोटेड हो जाते हैं उनको शपथ पत्र भरवा करके ही जो है परीक्षा फॉर्म भरने का मौका दिया जाएगा। इसलिए अगर आपने अपनी पढ़ाई की तैयारी जो शुरू नहीं की है तो आप जो अपनी पढ़ाई की तैयारी शुरू कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Guess पेपर का, Question Bank का लिंक दिया हुआ है, आप Question Bank ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करिए, Guess पेपर ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करिए। परचेज़ करने का पूरा वीडियो प्रोसेस भी बताया गया है, परचेज़ करिए और पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एग्जामिनेशन जो है सितंबर में प्रस्तावित है। यूनिवर्सिटी ये कह रही है कि सितंबर में हम पार्ट थ्री का परीक्षा हर हाल में लेने का जो है प्रयास कर रहे हैं, तो हो ना हो सितंबर में पार्ट थ्री का परीक्षा हो जाए, दिसंबर तक पार्ट थ्री का रिजल्ट आ जाए। इसलिए आप जो है अपने पढ़ाई में थोड़ा बूस्टअप के लिए तो अपने सब्जेक्ट का Guess पेपर परचेस करिए। पीडीएफ फॉर्मेट में अगर करना चाहते हो तो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है। Question Bank परचेस कर लीजिए, हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है। और पढ़ाई शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपका एग्जामिनेशन जल्दी होने वाला है। भले ही आपका सिलेबस पूरा हो नहीं हो, यूनिवर्सिटी को इस बार उससे कोई लेना देना नहीं है। तो आप लोग एक बार अपना सब्जेक्ट का Guess पेपर देख लो और Question Bank देख जाओ, पढ़ जाओ, और उसके बाद एग्जामिनेशन के लिए बस इंतज़ार करो। पहले तो रिजल्ट आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो देख लेना, उसके बाद अपना पार्ट थ्री की तैयारी में लग जाना, क्योंकि यूनिवर्सिटी जो है पूरा मूड बना रखी है कि एग्जामिनेशन जो है जल्द से जल्द कंडक्ट करवा करके रिजल्ट जारी करके ख़त्म कर दे और पीजी का जो है फिर अगले सेशन के लिए नामांकन शुरू कर दे। तो अगर आपका इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करें। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।